नमस्कार किसान दोस्तों मेरा नाम है सुशिल भोई और स्वागत है आपको आपके अपने यूटूब चैनल भोई एग्रिकल्चर पर तो दोस्तों आज की इस वीडियो के माध्यम से हम बरबटी फसल की पूरी जानकारी देने वाले हैं जैसे कि इसके लिए सही समय, सही वीदी और साथ ही सही जानकारी तो दोस्तों इससे पहले की वीडियो में आगे बढ़ें वीडियो को एक लाइक ओओ चैनल को सब्सक्राइब कर दिजिएगा सबसे पहले बात करेंगे मिटी की बरबटी की फसल के लिए किस प्रकार के मिटी की आउ सकता होती है तो दोस्तों अच्छी जल निकासी वाली सही प्रकार के मिटी में इसकी खेती की जा सकती है परन्तु अच्छी पैदावार के लिए दोमट मिटी सर्वतम मानी गई है समय की बात करें तो दोस्तों आप बारा महीने बरबटी की फसल को लगा सकते हैं ठंड के कुछ दीनों को छोड़कर आप फरवरी से सितंबर तक इसकी फसल लगा सकते हैं हमारा ये जो फसल है हम अगस्त में इसकी फसल लगाए हुए हैं अब बात करते हैं कि मिटी की त्यारी कैसे करें तो सबसे पहले आप हल से एक बार खित की अच्छी तरह से जोताई कर लें उसके बाद आउसकता अनुसार उसमें गोबर का खाद या फिर रहसान खाद आप जो भी डालना चाहते हैं प्रयापत मातरा में डाल दें और फिर उस पे रोटावेटर चला कर एक बार पाटे से समान करके मेड बनाना चालू करें और आईए हम वीडियो के माधम से मेड कैसे बनाना है और बरबटी की फसल कैसे लगाना इसकी पूरी जानकारी आगे वीडियो के माधम से आपको देंगे तो दोस्तों हमने मेड़ बनाना चालू कर लिया है बरबटी की फसल के लिए तो दोस्तों आपको बता देना चाहता हूँ कि बरबटी की फसल दो प्रकार की होती है एक होती है लंबी वाली जिसकी लताएं लंबी होती है और दोस्तों हमने मेड़ बनाना चालू कर लिया है बरबटी की फसल के लिए तो दोस्तों आपको बता देना चाहता हूं कि बरबटी की फसल दो प्रकार की होती है एक होती है लंबी वाली जिसकी लताएं लंबी होती है और उसके फल भी काफी लंबे आते हैं जिसे लगाने के लिए बांस और तार रसी के आउसकता होती है मगर यह हम जो यह फसल लगा रहे हैं यह लंबा बरवट्टी नहीं यह छोटा वाला बरवट्टी है जिसके लिए आपको कुछ करने की ज़रत नहीं होती बस मेड़ बनाए और लगा लीजिए और आप देख सकते हैं कितनी नाप में हम एक निश्चीत नाप में हम मेड़ त् द्यार हो सके और फसल अची तरह से फैल कर हो सके तो दोस्तों एक अच्छी मेड़ बनाने के लिए हमको रस्री और यह वंबू के आव सकता होती है बांस की और यह जो चड़ी है हमारी मेड़ से मेड़ के दूरी इसमें हम तै करते हैं जो कि 2 से 2.5 फिट तक है चड़ी की नाफ और मेड़ से मेड़ की दूरी दोस्तों 2 से 2.5 फिट होनी बहुत ज़रूरी है क्योंकि यह बरबटी का पौधा फैलता है जिससे आने जाने में भी काफी तकलीफ होती है इसलिए दूरी जो है मेड़ से मेड़ की दूरी 2 से 2.5 फिट तक रखें और इस रस्षी से हम रसी का यूज हम इसलिए करते हैं ताकि जो हमारा लाइन हो सीधा बन सके आईए दोस्तों देखाते हैं आपको किस तरह से हम मेड त्यार करते हैं रसी को बीच मेलेकर दोनों तरफ से मिट्टी का चढ़ाव करते हैं मेड बनाने के लिए अब देख सकते हैं किस पूरकार से दोनों तरफ से मिट्टी चढ़ा रहे हैं ताकि मेड सीधा हो सकते हैं ये उत्तम सीट्ट इप्यास से मंगाई हुई है और बर्रबतरी के लिए कापी अच्छी बीच है हर साल हम इसी बीज का उपयोग करते हैं बरबटी लगाने के लिए और इसकी जर्मिनेशन भी काफी अच्छी होती है दोस्तों ये फ्रतिक पैकेट जो है 100 ग्राम का आता है और पहले से बीज उपचार की हुई होती है तो दोस्तों हमने जो है फैकेट से बीज निकाल लिया ह और अब हम इस बीज को लगाएंगे तो दोस्तों पहले से ही हमने एक एक फिट की दूरी इपर गढ़ा लिया है ताकि हम बीज को अच्छी तरह से लगा सकें और ना पने की जरुरत ना पड़े एक गढ़े में दोस्तों आप दो बीज डालें बीज को जो है मिट्टी के ज अब देख सकते हैं इस बीज के दो भाग होते हैं एक उपर की और नीचे की और ओर यह जो सफेद वाला भाग दिखाई दे रहा है यह उपर वाला भाग होता है और इससे हमेजा उपर ही रखें क्योंकि अंकुरण भी इुपर सही होती है बीज डालते समय है, ध्यान रखें कि इसे उपर ही रखें और हल्की मिट्टी से उपर ढग दें और यह हमेशा ध्यान रखें दोस्तों कि अब एक जगा से दूसरे जगा जब बीज लगा रहे हैं तो इसकी दूरी हमेशा एक फीट रखें ताकि कि फसल हमारा अच्छे से त्यार हो सके बीच को लगाए हुए दो दिन हो चुके हैं और इसमें अंकुरण भी आ चुकी है यह देखिए दोस्तों आप देख सकते हैं कि इस प्रकार से बीज अंकुरित हुई है बरबटी के फसल में बहुत जल्दी बीज अंकुरण होती है क्य दोस्तों आज के लिए बस इतना ही बरबटी की आगे की भी जानकारी हम वीडियो के माध्यम से आपको देते रहेंगे तो दोस्तों वीडियो को एक लाइक वो चैनल को सस्क्राइब कर लीजिएगा और बैल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि हमारी नई वीडियो क नोटिफिकर नाप तक पहुँचे और बरबटी की आगे की जानकारी भीम आपको इसी तरह पहुचाते रहें